कि अजम बात करने वाले बिजली मीटर बदल नहीं तो आविद्धन पत्र कैसे लिखे अगर आप भी किसी भी कारण वास अपना बिजली मीटर बदल वाना चाहते हैं ठीक है यह फूग गया या फिर कोई भी कारण खराब हो गया तो उससे आप बदल वास सकते है उसके लिए आपको लिखना है सेवा में ठीक है फिर उसके निच्छा आपको लिखना है सिरीमान मुख्य अभियंता यहापे आपको अपना पता लिख देना है जिस थान पर आप रहते हो ठीक है उसके बाद आपको विशे में लिखना है विशे में आपको लिखना है बिजले मिट्र बद आपको अगली लाइन से स्टार्ट कर देना है यहाँ पर लिखा हूँ है मेरा नाम जो आपका नाम हूँ आपको यहाँ पर लिख देना है ठीक है मेरा नाम है मैं वार्ड संक्या जिस भी वार्ड संक्या हम आप रहते हूँ आपको यहाँ पर लिख देना है का निवासी हूँ उसके बाद है यहाँ पे पिछले कुछ दिनों से हो रही अत्यधिक वर्षा की कारन मेरा बिजली मिट्र खराब हो गया है यह आपको लिख देना त्यूर है फिर जिसके कारण उसमें रिडिंद दिखाई देनी बंद हो गई है यह आपको लिख देना है यानि कि कारण यहाँ पर आपको कारण लिख देना है ठीक यहाँ पर वल्यज़ भी कारण से आपका मेटर खराब हो गया तो उसकी वज़ा से रेडिंग दिखान नी दिखाई देनी बंध हो गई है उसके बाद आपको अगली लाइमें स्टार्ट कर देना है अता है आपसे निवेदन है कि मेरा बिजली मीटर बिजली का मीटर जल्द से जल्द बदलने की किरपा करे इसके लिए मैं आपका सदा अभारी रहूंगा ठीक है यह आपको लिख देना है यह लिखने के बाद फिर हम चलते हैं थोड़ा सा नीच्ची की तरफ यह लिखने के बाद फिर आपको यहां पर लिख देना है प्रार्थी उसके बाद यहां पर आपको मीटर नंबर जो आपको मीटर नंबर वह आपको यहां पर लिख देना है ठीक है फिर आपको नाम लिख देना है यहां पर यहां पर पता लिख देना है यहां पर मोबाईल नंबर आपको चेंज करवाने के लिए आवे दिन पत्तर लिख सेखते हो ठीक है सो वीडियो आच चलेके तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जुरू करें पलस बार आइक प्रेस जुरू करें सो थैंक्स फोर वाचिंग वीडियो